फोजी बाई योंको नमस्कार वेलकम बैक टो एके इन्फो टेक चानल आज हम इस वीडियो का माध्यम से जो भी अपना एक्सरिशन बाई लोग है उन लोग जो भी लोग है ECHS कार्ड अपलाई करना चाहता है पहली बार अपलाई कर रहा है वो लोग 21 जनवरी 1996 से पहले का लोग है और 1996 से लेके मार्च 2003 तक का लोग है और 2003 एप्रिल का बाद जो भी लोग है रिटार हुआ है इन साभी लोग के लिए फर्स टाइम जो अपलाई कर रहा है उनके लिए कास करके ये वीडियो बना रहा हूँ और आपने शुरू से लेके अंतिक जरूर देखियागा तभी आपको समझ में आएगा और आपको इसी टाइप का वीडियो हमेशा में आपके लेके आता हूँ आप लोग जरूर हमारा साथ दीजे और सब्स्राइब करके लाइक करके और शेर करके अभी चलते वीडियो में सबसे पहले तो एक जनवरी 1996 से जो लोग रिटाइर हुआ है उनका डाक्मेंट देखते हैं अभी पहले उनके लिए डाक्मेंट्स है उनका यमारो का जिरूरत नहीं मतलो मिल्टरी रिशूबल आडर जो अभी जो लोग पे कर रहा रिटाइर होने से पहले सबस्रिप्शन के लिए जवान के लिए 30,000 रूपी जैसी वोस के लिए 70,000 सम्तिंग और आफिसर के लिए 1,30,000 सम्तिंग लगता है इसका यमारो के लिए वो पैसा आप लोग पे करने के ज़रूरत नहीं है और उसका बाद 1996 एक जनवरी 1996 से लेके 31 मार्च 2003 का बीच का जो लोग है पहली बार अपले कर रहा है उन लोग अपना एफेम में मेडिकल एलाउंस जो ले रहा है हर महिना 1000-2000 जो भी है उसको पहले अपना बैंक में जाके DPDO का फार्म बरके बैंक मेनेजर से साइन कराना मेरा next month से DPDO बंद कीजिए सर और हमारा ये DPDO का रिशिप्ट का उपर साइन कीजिए बताके आपने DPDO रिशिप्ट लेना है और साथ में ये अमारो का एक फार्म होता है आपने सब्स्रीप्शन ले रहा है इसी चिस का जो यमाउंट है 30,000 जो भी वोर्स का लेवल में उसका यमाउंट पे करके और आपने अपना ये अमारो फार्म का उपर बैंक से टपा लगवा के ये अमारो का रिशिप्ट लेना होता है उसका बाद एक PPO का जिरुरत होता है वो PPO आपको पास हमेशा रहता है वो PPO को भी जब ये फार्म बरता तो अटाच्मेंट लगाना होता है उसका बाद उसका बाद देखेगा मतलब 2003 का बाद जो भी लोग रिटेर हुआ है उनके लिए सिर्फ PPO लगेगा क्योंकि उन लोग आलड़ी ECHS का सब्स्रिप्शन पे कर चुका है जो भी पे करना था इसलिए उनको सिर्फ PPO लगता है बागी तो अभी इसमें लागिन हो जाएंगी उसमें पता चल जाएगा और क्या-क्या डाक्मेंट्स मतलब जो भी सिखनेचर से है फोटो से है डिटेल्स क्या लगता है अभी देखेंगी ये वीडियो तोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन आपको पोरा इंफर्मेशन दिया जाता है इसी वीडियो में जिरूर आप सुरू से लेके अंतक देखिएगा ये एक जिरूरी चीज है अपना एक्सर्विस्मेंट भाईयों का और उनका परिवार के लिए ECHS कार्ड का इसलिए आप लोग आराम से अपना मोबैल से भी इसी अप्लिकेशन को अप्लाई कर सकता है इसलिए आप इस बात को द्यान रखेगा और आराम से अपना मोबैल से भी आप इसी अप्लिकेशन को बर सकता है ECHS कार्ड के लिए जो भी अप्लाई कर रहा है पहली बार जो रिजिस्टेशन करना चाहता है उनको किस तरफ से रिजिस्टेशन करना मैं आलरड़ी बता चुका हूँ और मैं आपको डिस्टेशन में इसका लिंक प्रोवैड करूँगा आपको इसका रिजिस्टेशन किस तरफ से करता है अभी वीडियो लंबा हो जाएगे इसी वज़े से मैं डारेक्टली इसको लागिन हो जाता हूँ फिर आपको कारवाई किस तरफ से करना इसका फार्म किस तरफ से करना वो मैं आपको समझाने के लिए कोशेश करता हूँ अभी चलिएगा अलरड़ी रिजिस्टेट पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे जाएगा रिजिस्टेट करने के बाद यहाँ पे देखेगा जैसे आपने लॉग इन किया है इस तरफ से विब पेज खुल के आ जाता है पहले तो आप एडिट अप्लिकेशन पे जाईएगा यहाँ पे जैसे आपने एडिट अप्लिकेशन पे आया इस तरफ से आपको आपको अगले पेज आ जाता है यहाँ पे देखियागा click here to select your application category यहाँ पे देखियागा अपना category को select कीजिएगा मैं जो आपको समझाने के लिए कोशेस करना हूँ वो है जो पस्ट टाइम में जो अपलाई कर रहा है इसी चिसकार्ड के लिए उनके लिए में यहाँ पे फार्म बर रहा हूँ इसमें दो टाइप का है एक तो एक्सर्विस्मेंट डिमाईज होने का बाद उनका किस तरफ से अपले करता है एक तो एक्सर्विस्मेंट का किस तरफ से यहाँ पर अपले करता है कोई दोनों को कोई ज्यादा फरक नहीं है वो दोनों को आप इसी अप्लिकेशन में देख सकता है इसी का दोरान पहले तो हम प्री 1st January 96 रिटारीस का देख रहा है हमने यहाँ पर सेलक्ट किजेगा जैसे सेलक्ट किया आपको यहाँ पर फॉर्म कुल चुका है अभी आप द्यान से देखेगा सुरू से लेकर अंतक आपको बड़ी आसा में समझाने के लिए कोईसिस करूंगा सबसे पहले तो यहाँ पर हमने आ गया यहाँ पर देखेगा अप्लिकेशन आनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म फर प्री 1st January 1996 रिटारीस टाइम आप्लिकेंट अभी देखेगा यहाँ पर यहाँ पर सर्विस नंबर जब रिजिस्टेशन करता है उनका नाम और सर्विस नंबर अपना पा जाता है बाकि आपने यहाँ पर देखेगा जन्डर जो भी मेल है फिमेल है आपने सेलक्ट किजिएगा और उनका जो यह सम का डिटेल से यहाँ पर बरना होता है यहां पे उनका डेटा बरता आपने यहां कैलेंडर से आपने सेलक्ट करके डाल दीजिएगा और यहां पे देखिएगा यूनिट लैस्ट सर्विस का जो यूनिट है वो यूनिट को आपने यहां पे टाइप करके डाल दीजिएगा यहाँ पे commission, अबलिक enrollment date जो उन लोग ने, अगर आफिसर होता तो commission date बोलता है जवान का level में है, जवान से लेके हानरी नायक सुभिदर तक बोलता है उनका enrollment date बोलता है, वो date आप यहाँ पे डाल दीजेगा और यहाँ पे देखेगा date of discharge date of discharge, date of discharge आप इसी calendar से आपने उनका retirement का date आप यहाँ पे डाल दीजेगा और यहाँ पे देखेगा service, EACM, service, army, navy, air force जो भी है आपने यहाँ पे देखके select किजेगा और DAC, SFF, Coast Guard, NCC, SM Rifles इनी सभी की लोग उनके लिए ECHS का डातरा है जेए आप उसी साबसे आपने select करके डाल दीजेगा उसका पाद चलिए पर यहाँ पे देखेगा ESM category हमने यहाँ पे मानलो army का select किया है उसका पाद यहाँ पे ESM category है मतलब उनका उनलोग officer है fighting force का supporting troops का ओगेर officer है तो आप officer less AMC, ADC and MNS का select किजिए अगर medical core का संबन दीता है जो भी officer से यहाँ पे select किजिए JCO wars के लिए आपे select कर सकता है हमारा मामला में officer wars को select किया है यहाँ पे उनका rank आपने जो भी rank है आपने select किजिएगा यहाँ पे नीचे देखिएगा record office, record office उनका जितना भी core है सबका record office यहाँ पे show करता है आपने देखिए उनका record office को select किजिएगा और type of pension उनका pension, service pension है, family pension है यहाँ पे देखिए उनका इस आपचा आपने select किजिएगा select करने के बाद यहाँ पे यहाँ पे द्यान दीजिएगा जरूर एक service man alive एक service man है, tik-tak है, उनका तो alive में आता है अगर उनका वो अभी नहीं रहे उनका परिवार के लिए आपने apply कर रहा तो demise का आपने select करना होता है disease का जिसे हमने select करता है तो ज्यादा difference नहीं है यह दोनों में वह भी मैं आपको दिखाता हूं disease में जिब करता है तो यहाँ पे demise का date मतलो date of death का यहाँ पे डालना होता है और यहाँ पे PPO number डाल दीजिए जब हमने यहाँ पे एक्सरेश्मेंट disease करके जब डालता है तो नीचे द्यान दीजिएगा यहाँ पे certificate upload करना होता है इस बात को द्यान दीजिए और यहाँ पे bank manager से sign करवा के यहाँ पे upload करना होता है और यहाँ पे PPO upload करना पड़ता है यहाँ पे certificate ESM का upload करना पड़ता है अभी आपने यह एक्सरेश्मेंट कर देंगे अभी यहाँ पे देखिएगा PPO number दीजिएगा यहाँ पे देने के बाद यहाँ पे एक्सरेश्मेंट का photo देना होता है अपलोड करना होता है जैसे यहाँ पे upload करना होता है आपको उसका पार सेम यहाँ पर उनका जो signature है signature को same files में जाके select करके same उसी तरफ से upload करना होता है फिर आगे चलिए चलते हैं यहाँ पर देखेगा email id डाल दीजिए यहाँ पर gender को डाल दीजिएगा फिर यहाँ पर disability आगर उनको कोई दिक्कत है अगर उनका कोई category है अगर कुछ भी बात है तो यहाँ पर डाल दीजिएगा यहाँ पर उनका data बरत को डाल दीजिए monthly income कोई job कर रहा हूँ मंतली income बात डाल दीजिए यहाँ पर state कोई है वो state को आपने यहाँ पर select किजिएगा जैसे select किया तो आपने उसका बाद देखिएगा यहाँ पर other status available है not available है अगर पहली पर आपने आपने उसका enroll ID लिया है उनका ID भी आपने डा सकता है अगर उनका उनका तो other card बिल्कुल नहीं है या तो किसी problem से नहीं ले पाया तो exemption को आपने select कर सकता है फिर आपने देखिएगा यहाँ पर available किया तो available यहाँ पर column में आपने उसका number डाल दीजिए अधार number यहाँ पर pen number डाल दीजिए यहाँ पर select marital status married and married आपको यहाँ पर select करना होता है अगर उनका wife डित्त हो गया तो उसके लिए भी आपने यहाँ पर select करना होता है यह video over करके जो दिख रहा है उसको आपने select करना होता है अगर unmarried है unmarried किजिएगा यहाँ पर blade group को आपने select करना होता है फोरा blade group यहाँ पर show करेगा आपको फिर यहाँ इनका drug allergies का कुछ problem है yes कीजिएगा यहाँ पर उनका बारे में कुछ type करना होता है नो करने से कोई दिक्कती नहीं है उसका बाद यहाँ पर account number डाल दीजिए यहाँ पर IFSC code यहाँ पर आपको सेलक्ट करना होता है आपका poly clinic जिसका भी regional center में आता है वहां का regional center को आपने सेलक्ट करना होता है अगर इसका details नहीं पता तो आप ECHS का website में जाके आपने पता कर सकता है यहाँ पर देखिएगा में regional center और हमारा तो त्यलंगाना आंदरा का दोनों को मिला कि यह की regional center है वो हाइदराबाद है हमारा कोई confusion नहीं तो हाइदराबाद को हमने सेलक्ट कर दिया और साथ में जो भी अपना अपना पॉल क्लीनिक के गुंटूर है गुंटूर को सेलक्ट कर लिया हमने उसका बाद देखेगा यहाँ पर address को अपर दीजेगा यहाँ पर district को आपने वाल अड्रस आ लगए तो यहाँ पर डिफरेंटली शेलक्ट किजेगा शेलक्ट करने के पाद नीचे भी आपको बनने का मौका मिलता है यहाँ पर दूसरे अड्रस भी यहाँ पर दे सकता है इसका आप कुछ भी दे दो कोई फरक नहीं पड़ता है क्योंकि कार्ड गर में नहीं आता है अड्रस पे नहीं आता है वो पॉले क्लिनिक में आता है पॉले क्लिनिक में जाके लेना होता है इसी वज़ेसे इससे कोई परेशान होने का जरूरत नहीं है उसका बाद देखेगा यहां पर dependent का details आ गया यहां पर जैसे dependent details का आ गया आपने जैसे उपर में आपने यहां पर photo और signature अपलोड किया वैसे same upload किजिएगा फिर यहां पर उनका नाम अगर उनका कोई disease है कोई बीमार है कोई कुछ problem है तो यहां पर इस category में है तो select किजिएगा यहां पर उनका relation वाइफाई, डाटर है, मदर है, फादर है, जो भी आपने उनको select किजिएगा यहां पर select करने के बाद आगे देखेगा उनका data बर दीजिएगा यहां पर marital status यहां पर select किजिएगा यहां पर कोई income है तो डाल दीजिए आपने यहां पर mail ID, यहां पर mobile number, आदर है, status है तो available किजिएगा यहां पर आदर नेमबर डाल दीजिएगा जैसे आदर नेमबर डाल दिया है, यहां पर आपने इनका जो भी आपर कोई भी disability आपने अगर add करता है तो आपको पास certificate होना चाहिए, वो certificate का इसाप से यहां पर कोई इसका element का, element का अगर कोई percentage है तो यहां पर डाल दीजिए, और इसी certificate को आपने आगे upload भी करना होता है, यह बात को द्यान रखेगा, और यहां पर gender को select कीजिए, और यहां पर blade group को select करना होता है, अगर pen number है तो yes कीजिए, नहीं है तो no कीजिएगा, उसका बाद आगे इसका बाद देखिएगा, यहां पर pen number का हो गया, उसका बाद यहां पर drug allergies को कुछ से दिक्कत है तो आप yes कीजिए, अगर नहीं है तो no कीजिएगा, फिर same, अगर आपने normally जो पहली बार अगर कर रहा है तो लोग इनका इनका दोई columns खुल जाता है, यहां पर details बने के लिए आता है, दोसरा dependent के एक clone के लिए, सिर्फ एक आदमी के लिए बनने के लिए मोका आ जाता है, उसका बाद अगर इससे भी ज्यादा लोग है, बनने का है, तो यहां पर देखिएगा, यहां dependent करके option दिका जैसे क्लिक किया तो यह कालम और आड हो जाता है, फिर आपने सेम कारवा यहां पर भी करना होता है, यहां पर फोटो, सिगनेचर, उनका नाम, रिलेशन, डेटा बर्थ, मेरिटल स्टेटस, यह सब कुछ जैसे पहले मैं समझाया है, वो ही उसी साब से आपने याड यहां पर जैसे बता है, वो इसे डिटेल्स बर दीजेगा, फिर यहां पर देखेगा, डीपीडी वो आपने बैंक से लिया होगा, आपने उसको आपने यहां पर डालना होता है, यहां से अपलोड करना होता है, और पीपीओ यहां से अपलोड करना होता है, और यहां से पढ़ना चाहता तो मतलो चेक करना आप पढ़ना चाहता तो इसी सेलफ डिक्लेडेशन को कुछ इंस्ट्रक्शन से इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है इसको पढ़ना चाहता तो पढ़ सकता है आप उसका पाद आगे सिधा नीचे आईएगा यहाँ पर I agree कीजिएगा यहाँ पर Save Details कीजिएगा जैसे आप Details Save कर देता है जितना भी डेटा आप बर चुका है वो पूरा डेटा Save हो जाता है Save होने के बाद अगर आज Payment नहीं करना चाहता है Server में कुछ दिखकता है तो कोई बात नहीं आगले दो दिन का बाद भी यहाँ पर Payment कर सकता है यहाँ पर Make Payment करके आगे आपने आनलाइन में भी Payment कर सकता है कार्ड से भी बर सकता है और UP का Payment भी कर सकता है जैसे Payment करके Successfully आपको OTP आके Submit कर लेता है तो आपको यहाँ पर कितना Payment करना है यहां पर शो कर रहा देखेगा 531 रोपीस पेमेंट का शो कर रहा है इसी पेमेंट को यहां से आपने मेक पेमेंट कीजिएगा जैसे मेक पेमेंट कर देता है आपको एक पेमेंट का इंटरफेस कुल के आ जाता है और उसी इंटरफेस में आपको जैसे मैंने पहले बताया card का payment का आता है UPA का आता है उन में से आप internet banking का भी आता है उन में से जो भी चाता है आपने वहाँ select करके payment कर सकता है खनने के बाद आपको फिर दुबार login करना होता है login करके वहाँ से आपको एक application form ECS का application form मिलेगा और साथ में आपको जो पैसा payment किया आपको उसका receipt भी मिलेगा ये दोनों को आपने download करके रखना होता है और उसका बाद जैसे आपको ये application record में पहुंच जाता है वहाँ से verification किया जाता है verification होने का बाद आपको एक temporary slip मिल जाता है जैसे आपको temporary slip मिल जाता है जैसे आपको record office से verification हो जाता है उसका बाद आपको यहाँ पे यहाँ पे ये खवर option कुल जाता है temporary slip करके उसी temporary slip का उपर जैसे आपने click करता है तो आपको एक temporary slip का फार्म डाउन्लोड हो जाता है उसी फार्म को आपने color photo copy तीन कापी लेना और अपना पॉलिक लेने की ECHS में जाके OAC से अपना डाकुमेंट्स का साथ में जाके OAC साथ मिलना है OAC साथ ने उसका उपर साइन करके आपको एक कापी देगा वो कापी को आपने अगले 6 महने तक वैल डिटी दिया जाता है आपका कार्ड आने तक उसी का काम आ जाता है ये कार्ड आपको verification औने के बाद record office से फिर डिली में जाता है डिली से आपको वो प्रिंटो के regional center का तुरू अपना ECHS polyclinic में आता है वहाँ से जब OTP आता है collection के लिए, card collection के लिए तब जाके आपने उस card को collection करना होता है इतना process इतना कारवाई इसमें होता है इसी theory जो भी मैं बता रहा हूँ वो आप पूरी तरफ से जो भी लोग सुनता है सुनने के लिए मैं last तक देखने के लिए बता रहा हूँ इस video को कहीं सारा लोग उनको समझ में नहीं आता है क्या print लेना, कहां से print लेना है, कहां जाना है किस से card लेना है बहुत सारा चक्कर पड़ता है इसमें इसलिए मैं आगरे तक देखने के लिए बताता हूँ अभी मेरा काल से बहुत सारा लोग अद्धा वीडियो देखके छोड के गया होगा उनको कैसे समझ में आएगा इसलिए मैं इसी बात को बता रहाता सुरू से लेके अंतक देखेगा जैसे आपने इसका payment कर लेता है, करते ही आपको इस तरफ से login में आ जाता है यहाँ पे इतना options दिखता है इसमें क्या करना होता है इसी application form जो दिखरा है इसको आपने download करके print करके रखना होता है और payment receipt को भी download करके रखना होता है इस तरफ से आपको जैसे आप उसका temporary slip मिलता तो जरूर जाके OASY Polyclinic से sign कराईएगा तब ही आगे आपका जो भी आपकुद का और परिवार का treatment के लिए e-sitchis का जो भी facility मिल जाता है इस तरफ से आप अपना farm को online में अपना mobile से या तो computer से बर सकता है अगर आपको ये video informative लगा तो जरूर आपने हमारा channel को मदद मतलब मदद दीजेगा support कीजेगा और आगे अपना फोजी भाईयों को जरूर शेर कीजिए लाइक कीजिए और सब्स्राइब कीजिएगा जय हिन जय बारत